नमस्कार दोस्तों, 19 मई 2022 के daily news analysis current affairs discussion में आपका स्वागत है। कौन कौन सी न्यूज है? तो पेरियारीवलन को यहाँ पे छोड़ दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। इसके लिए कल भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, आज भी थोड़ा बहुत इसको डिस्कस कर लेंगे। State of the inequality in India report यहाँ पे रिलीज कर दी गई है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस के द्वारा। इस रिपोर्ट में क्या बताया जा रहा है इसको देखेंगे। फिर भाई कैबिनेट ने बोला है कि जो इथेनॉल ब्लेंडिंग पॉलिसी है कि भाई 20% पेट्रोल में आपको इथेनॉल ब्लेंड करना है, इसकी जो टारगेट थी, इंप्लीमेंटेशन डेट थी वो जो थी 2030, इसको 2025 करेंगे, इसको समझेंगे। ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर 28% जीएसटी लगाया जाएगा, इस पर्टिकुलर न्यूज को समझेंगे। नेशनल इमरजेंसी लाइफ सपोर्ट के बारे में बात करेंगे। ओबीसी रिजर्वेशन को लोकल बॉडी इलेक्शंस में इंप्लीमेंट करो, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने बोला है मध्य प्रदेश को, मध्य प्रदेश की एक्चुअली स्टेट इलेक्शन कमीशन को। फिर भाई मैं आपको बता दूं कि ह्यूमन राइट्स के ऊपर इंपैक्ट आता है अगर पॉल्यूशन होता है, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। तो एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को डील करने के लिए नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने अलग-अलग राज्य की सरकारों को अल्टीमेटम इशू किया है, इसको देखेंगे। और जो फ्यूशी, फ्यूकुशिमा न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इसमें जितना वेस्ट वाटर स्टोर्ड है, जापान ने बोला है कि 2023 तक थोड़ा-थोड़ा करके हम इसको समुंदर में छोड़ना शुरू करेंगे, कम क्वांटिटी में ट्रीट करके। और इसके लिए इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी के एक्सपर्ट्स को भी बुलाया है यहाँ पे जापान ने। हालांकि जापान को इस पर्टिकुलर डिसीजन के लिए बहुत क्रिटिसाइज किया जा रहा है। एनवायरमेंटल ज्यूरिस्प्रूडेंस में इसमें क्या बताया जा रहा है इसको हम समझने की कोशिश करेंगे। वर्ड ऑफ द डे देख लेते हैं, इंडोक्ट्रिनेट। क्या मतलब होता है इंडोक्ट्रिनेट का? टीच अ पर्सन और group to accept a set of beliefs uncritically. मतलब आप एक पर्सन को या एक ग्रुप को पढ़ाओ और उनको एक पर्टिकुलर बिलीफ, एक पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को मानने को फॉलो करने पे मजबूर कर दो। मजबूर मतलब उनको कन्विंस करके, ऐसा नहीं जबरदस्ती डंडा दिखा के मजबूर कर रहे हो, मतलब आपने उनको इस हद तक चीजें समझाई कि वो इंडोक्ट्रिनेट हो गया। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक इंडिविजुअल है, अब उसको इतने हद तक आपने रेडिकल आइडिया सिखाए कि उसका दिमाग खराब हो गया, वो टेररिस्ट बनने को तैयार हो गया, तो आपने क्या हुआ, उसको इंडोक्ट्रिनेट कर दिया टेररिस्ट आइडियोलॉजी के साथ। समझ गया? मतलब कि एक ऐसा ओपिनियन आप किसी दूसरे के दिमाग में भर दो कि वो बिल्कुल उससे इन्फ्लुएंस हो जाए और फिर उसी हिसाब से सोचने लगे, इसको आप बोलते हो इंडोक्ट्रिनेट। ठीक है ना। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए। इंस्टाग्राम पे मैं लोगों के रिप्लाई दे ही रहा हूं आजकल, और Telegram Group में आपको इस लेक्चर की पीडीएफ साथ साथ लिंक भी मैं अपडेट कर दूंगा। कभी कभी शायद मैं लिंक अपडेट करना भूल जाता हूं, बट नॉर्मल अगर आपको पता है कि मैं Current Affairs और एडिटोरियल दे ही देता हूं सुबह तक। कभी कभी डिले हो जाता है, दिन में 3-4 बजे आता है, नॉर्मल कर सुबह 10 से 11 बजे से पहले, ठीक है ना, 9:30 तक आपको मोस्ट प्रॉब्ली Current Affairs मिल जाएगा और 10:30 से पहले पहले आपको एडिटोरियल मिल जाता है। If possible friends join button दबा के हेल्प करें, अगर सुपर thanks का ऑप्शन क्लिक कर सकते हैं तो वो भी कर दीजिए। नीचे लाइक और सब्सक्राइब बटन के बीच में आपको ये दोनों ही ऑप्शंस दिख जाएंगे। वीडियो पे लाइक भी बता दीजिएगा वीडियो के एंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए। चलिए, Rajiv Gandhi assassination case convict AG Perarivalan release, इसके ऊपर आज सुबह ही एक वीडियो मैंने लाइव कर दी है 18 मई को।
राजीव गांधी के असैसिनेशन में एजी पेरियारवलन, जिसको मौत की सजा सुनाई गई थी, बाद में इसकी सजा को लाइफ इंप्रिजनमेंट में बदल दिया गया था, इसको छोड़ दिया गया, फ्री कर दिया। और फ्री करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने इस्तेमाल किया अपनी पावर्स को under article 142 of the Indian constitution. अब article 142 of the Indian constitution अपने आप में एक अनोखा आर्टिकल है। इसके बारे में ज्यादा जानना चाहते हैं तो आर्टिकल 142 मेरे नाम Harshit Dwivedi के साथ सर्च मारिए, आपको मेरी रेलेवेंट लक्ष्मीकांत की वीडियो मिल जाएगी। डिटेल में मैंने पॉलिटी के सारे टॉपिक्स कवर किए हैं। तो अभी के लिए जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की बेंच है, एल नागेश्वर राव और बी आर गवई की, इन्होंने क्या बोला कि भाई जो तमिलनाडु कैबिनेट है उसने सितंबर 2018 में ही यह रिकमेंड किया था कि भाई जो गवर्नर है, गवर्नर को बोला था कि तुम भैया पेरियारीवलन को माफी दो, इसको छोड़ो, इसको जेल से रिहा करो। लेकिन तमिलनाडु के गवर्नर ने बात नहीं मानी। तब से मुद्दा चल रहा है, तमिलनाडु का गवर्नर डिसीजन ले नहीं रहा, केंद्र की सरकार बोल रही है कि भाई प्रेसिडेंट डिसीजन लेगा और पूरा का पूरा यहाँ पे मुद्दा चालू है। पेरारीवलन ने दो नौ वोल्ट की बैटरी खरीदी थी और यही बैटरी इस्तेमाल हुई थी बॉम्ब को डेटोनेट करने में, ऐसा बताया जाता है। हालाँकि पेरारीवलन ने बोला था कि मुझे ये नहीं पता था कि मैं ये बैटरीज भाई जिस चीज के लिए खरीद रहा हूँ वो राजीव गांधी को मारने के लिए इस्तेमाल होगा। ये बात में पेरारीवलन ने यहाँ पे स्टेटमेंट दिया और स्टेटमेंट के आधार पे कुछ हद तक एक लीनियंट वर्डिक्ट लिया गया पेरारीवलन के लिए। तो पेरारीवलन और बाकी लोगों को टाडा कोर्ट के द्वारा 1998 में सजा सुनाई गई थी। 1992 में इनको अरेस्ट किया गया था, छह साल इनको सजा सुनाने में लग गए। 26 लोगों को सजा सुनाई गई थी, 19 को छोड़ दिया सुप्रीम कोर्ट ने, चार को मौत की सजा सुनाई और तीन को लाइफ इंप्रिजनमेंट की। चार में से एक नलिनी थी जिसको मौत की सजा को लाइफ इंप्रिजनमेंट में बदला गया, तीन लोग बच गए जिसमें से एक पेरारीवलन थे। इनकी मौत की सजा कंफर्म होती रही। तमिलनाडु के गवर्नर ने भी इनकी मर्सी पिटीशन को रिजेक्ट कर दिया, लेकिन प्रेसिडेंट को मर्सी पिटीशन रिजेक्ट करने में टोटल 11 साल लग गए, 11 ईयर्स। तो यहाँ पे प्रॉब्लम हो गई। भाई देखो, अगर आपको फांसी पे चढ़ाना था तो चढ़ा दीजिए इमीडिएटली, आपको किसी मर्सी पिटीशन में डिसीजन लेने में 11 साल कैसे लग गए? प्रतिभा देवी पाटिल ने 2011 में 12 अगस्त 2011 को इनकी मर्सी पिटीशन रिजेक्ट की। तो सुप्रीम कोर्ट में बहस होने लगी कि भाई ये क्या नौटंकी चल रही है कि इतने लंबे समय तक आप मर्सी पिटीशन के ऊपर डिसीजन नहीं पा रहे हो। अरे माफ करना है माफ करो, नहीं माफ करना है मत माफ करो, उनको कांस्टेंट वेटिंग में क्यों रख रहे हो? और कांस्टेंट वेटिंग में रखोगे तो उनका टॉर्चर तो देखो हो गई। एक इंसान इंतजार कर रहा है कि उसको फांसी पे चढ़ाया जाएगा या नहीं चढ़ाया जाएगा, उसको तो रात की नींद उड़ जाएगी कि यार मुझे माफ किया जाएगा कि नहीं माफ किया जाएगा। और फाइनली जब 22-23 साल बीत गए तब सुप्रीम कोर्ट में बहस हुई और सुप्रीम कोर्ट के जो ज-, ज-, ये थे आपके जज थे, उन्होंने बोला कि यार ये क्या चल रहा है कि 20 22 23 साल से ये इंसान इंतजार कर रहे हैं, मतलब उन्नीस सौ बानवे से 22 23 साल बीत गए। फाइनली 2014 में सुप्रीम कोर्ट में बहस हुई और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई देखो ठीक है, इनका ऑलरेडी काफी टॉर्चर हो चुका है, लंबे समय से जेल में बंद है। अभी 23 साल तक जेल में बंद होने के बाद अब अगर हम इनको फांसी पे चढ़ा देंगे तो वो डबल जियोपार्डी होगी, डबल सजा होगी, वो सही नहीं है। इसलिए हम इनकी फांसी की सजा को लाइफ इंप्रिजनमेंट में बदल रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे डिसीजन दे दिया और ये डिसीजन देते वक्त सुप्रीम कोर्ट ने शत्रुघ्न चौहान केस को रेफरेंस दिया। इस पर्टिकुलर केस में क्या कहा गया कि पहले लंबी जेल और उसके बाद फांसी, this is amounting to torture, आप टॉर्चर नहीं कर सकते हो। और सुप्रीम कोर्ट के इस जजमेंट ने एक बात साफ साफ बोली थी कि आर्टिकल 72 और आर्टिकल 61 के अंदर जो भी पावर है प्रेसिडेंट के पास और गवर्नर के पास, इसको स्विफ्टली यूज किया जाए। अब यहाँ पे सवाल उठ रहा है प्रेसिडेंट के ऊपर। गवर्नर ने तो 1999 में मर्सी पिटीशन रिजेक्ट कर दिया था, लेकिन प्रेसिडेंट को मर्सी पिटीशन रिजेक्ट करने में 11 साल लग गए। और जब 2018 में पेरियारीवलन को तमिलनाडु की कैबिनेट ने, देखिए तमिलनाडु की कैबिनेट ने तो बहुत पहले बोल दिया था कि भाई पेरियारीवलन को हम छोड़ेंगे, बाकी तीन लोगों को हम छोड़ेंगे, लेकिन चीजें लंबे समय से पेंडिंग पड़ी हैं। 2014 में जब जजमेंट आया था सुप्रीम कोर्ट का, उसी समय पे जयललिता जी की जो सरकार थी उन्होंने बोला था कि हम इनको छोड़ेंगे। 2018 में ऑर्डर रिलीज कर दिया गया और तमिलनाडु की कैबिनेट ने बोला गवर्नर को छोड़ो इनको, लेकिन गवर्नर इनको छोड़ नहीं रहा है। तो एक सवाल यहाँ पे यह भी उठ रहा है कि आर्टिकल 161 के अंदर जब तमिलनाडु की कैबिनेट तमिलनाडु की गवर्नर को बोल रही है कि तुम पेरियारीवलन को छोड़ दो, तो तमिलनाडु का गवर्नर ये कैसे कह सकता है कि नहीं भाई ये मैटर तो प्रेसिडेंट को रेफर होगा, मैं डिसीजन नहीं ले सकता हूं, जबकि डिसीजन यहाँ पे गवर्नर को ही लेना है। और जब पूछा गया आपका केंद्र की सरकार से, तो केंद्र की सरकार ने बोला कि भाई इनके मैटर में तो डिसीजन प्रेसिडेंट ही लेगा। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कोई प्रेसिडेंट प्रेसिडेंट नहीं, छोड़ो इसको। मतलब आर्टिकल 72 और आर्टिकल इकसठ, एक सौ इकसठ, मतलब आर्टिकल 72 में है आपकी pardoning power of the president of India और आर्टिकल 161 में pardoning power of the governor of India. इन दोनों के ऊपर यहाँ पे सवाल उठाया जा रहा है, पूछा जा रहा है कि भाई आप इन दोनों आर्टिकल्स के अंदर जो भी पावर है, जो भी डिसीजन है, वो जल्दी क्यों नहीं ले रहे हो, इतना डीले क्यों कर रहे हो? ये सुप्रीम कोर्ट ने भी यहाँ पे क्वेश्चन उठाया। राजीव गांधी जी के असैसिनेशन के ऊपर वीडियो बना चुका हूं, आपको देखनी है तो राजीव गांधी मेरा नाम अर्शदीप सर सर्च मारिए, आपको ये पर्टिकुलर वीडियो मिल जाएगी। जीएस पेपर टू जुडिशियल जजमेंट में न्यूज आपको काम आएगी। अगली न्यूज है cabinet approves policy to increase ethanol blend in petrol to 20%। जिन जिन लोगों ने अब तक लाइक का बटन नहीं दबाया दोस्तों दबा दीजिए, रिमाइंड करना जरूरी होता है, सुनते सुनते पढ़ते पढ़ते इंसान भूल जाता है। तो भाई देखिए, नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स आई थी 2018 में। इस पॉलिसी में क्या लिखा हुआ था कि 2030 तक जितने भी व्हीकल्स हैं इंडिया के अंदर, उसमें जो भी फ्यूल वगैरह इस्तेमाल होता है उसमें इथेनॉल ब्लेंडिंग होनी चाहिए 20% की। मतलब अगर एक लीटर आप डाल रहे हो तो 800 ml petrol हो और 200 ml कम से कम इथेनॉल हो, ठीक है ना भाई। अब इथेनॉल ब्लेंडिंग 20% करनी, पहले इसका टारगेट था 2030। अब केंद्र की सरकार ने, यूनियन कैबिनेट ने नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स 2018 को अमेंड करने की बात की है और बोला है 2030 नहीं 2025 तक करो 20 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग। और 20 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग की जो पॉलिसी है ये विद इफेक्ट फ्रॉम 1 अप्रैल 2023 लागू हो जाएगी। और डेडलाइन यहाँ पे दे दी गई है 2025 तक की, मतलब किसी भी हाल में 2025 तक जितने भी आपका पेट्रोल इंडिया के अंदर बिक रहा है, जहाँ पे भी बिक रहा है, वहाँ पे भाई इथेनॉल ब्लेंडिंग होनी चाहिए कितने की, 20% की। अब इससे फायदा क्या होगा, तो देखिए 2021 में एक रिपोर्ट आई थी नीति आयोग की, जिसने बोला था कि अगर हम 20 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग करते हैं 2025 तक, तो इससे हमको फायदा होगा कितने का, तीस हजार करोड़ रुपए का फॉरेन एक्सचेंज का। हम कम एमिशंस करेंगे, बेटर रेट। देखिए क्या है ना, पेट्रोल में अगर 20 परसेंट आप इथेनॉल डाल दोगे तो ज्यादा पेट्रोल इंपोर्ट नहीं करना पड़ेगा, पहली बात। दूसरा, इथेनॉल जो इफेक्टिविटी है बर्निंग की, जो कैलोरीफिक वैल्यू है फ्यूल की, उसको इंप्रूव कर देगा, सेल्फ रिलायंस लेके आएगा, ज्यादा पॉल्यूशन और एमिशंस नहीं होंगे। तो बड़े अच्छे अच्छे बेनिफिट्स बताए जा रहे हैं इथेनॉल ब्लेंडिंग के। तो इस रिस्पेक्ट में जो सरकार है वो इथेनॉल ब्लेंडिंग को बहुत अच्छे तरीके से परस्यू कर रही है। अब अभी के लिए कितनी इथेनॉल ब्लेंडिंग इंडिया के अंदर हो रही है, तो 13 मार्च 2022 तक according to ministry of petroleum and natural gas 9.45% ethanol blending already हो रही है। और अभी के लिए जितने भी इंजन वगैरह मार्केट में अवेलेबल हैं, कार के, बाइक के, उनमें ये साफ साफ समझ में आ रहा है कि भाई 10 परसेंट तक अगर आप इथेनॉल ब्लेंडिंग करते हो तो कार के इंजनों में ज्यादा कुछ चेंज करने की जरूरत है नहीं। लेकिन जब आप 20 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग करोगे तब कार के इंजन में ओवरऑल व्हीकल के मेकअप में चेंजेस करने की जरूरत पड़ेगी। तो 10 परसेंट तक तो इथेनॉल ब्लेंडिंग बिना व्हीकल चेंजेस के भी आप कर सकते हो, लेकिन 20 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग के लिए व्हीकल में कुछ पर्टिकुलर चेंजेस आपको करने पड़ेंगे। तो इस रिस्पेक्ट में अब ऑब्वियस सी बात है, नीति आयोग की तरफ से और सरकार की तरफ से जो व्हीकल मैन्युफैक्चरर्स हैं उनके ऊपर भी थोड़ा प्रेशर यहाँ पे डाला जाएगा। एक और यहाँ पे एंगल बन रहा है कि यार देखो 10 परसेंट से आप 20 परसेंट इथेनॉल ब्लेंडिंग कर रहे हो तो इंजन में तो बदलाव होगा ही होगा, प्लस इथेनॉल बनता किससे, तो या तो फूड ग्रेन से आप इथेनॉल बनाओ या शुगर केन से बनाओ। शुगर केन से मोलासेस बनते हैं और मोलासेस से आपका इथेनॉल बनता है। अब बात यह है कि 2025 तक इथेनॉल की डिमांड हो जाएगी 10.16 बिलियन लीटर। अभी के लिए इंडिया के अंदर इथेनॉल प्रोडक्शन कितना है, 4.26 बिलियन लीटर आता है मोलासेस से और 2.58 बिलियन लीटर आता है ग्रेन बेस्ड डिस्टिलरीज से। 2025 तक ये डिमांड हो जाएगी from molasses 7.6 billion litre and from grain based distilleries 7.4 billion litre. अभी ये देखिए 7.6 बिलियन लीटर मोलासेस से बनाने के लिए इथेनॉल को 6 मिलियन टन्स ऑफ शुगर की जरूरत होगी और 7.4 बिलियन लीटर ग्रेन से इथेनॉल बनाने के लिए 16.5 मिलियन टन्स ग्रेन की जरूरत होगी 2025 तक। मतलब ज्यादा ग्रेन्स और ज्यादा मोलासेस की जरूरत है। इसके लिए आपको शुगर केन उगाने के लिए और ग्रेन उगाने के लिए ज्यादा लैंड की जरूरत है। अभी अगर आप ज्यादा लैंड पे खेतीबाड़ी करते हो तो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस भी बढ़ जाएँगे। तो एक तरफ तो इथेनॉल पेट्रोल में लगा के आप एमिशंस कम कर रहे हो, दूसरी तरफ ही आप ज्यादा लैंड एलोकेट करके ज्यादा एग्रीकल्चर करके और फूड स्टॉक्स पैदा कर रहे हो, तो वहाँ पे भी तो एमिशन हो रहा है, वहाँ पे भी तो कहीं ना कहीं सॉइल का डिग्रेडेशन हो रहा है, वहाँ पे भी तो हल्का फुल्का पॉल्यूशन हो रहा है। तो एक तरफ इथेनॉल पैदा करके आप पॉल्यूशन कम कर रहे हो, दूसरी तरफ ही आप ज्यादा लैंड को इस्तेमाल करके पॉल्यूशन बढ़ा रहे हो। तो क्या ये स्ट्रेटजी सही है साइंटिफिकली कि आप ज्यादा लैंड एलोकेट करके ग्रीन हाउस गैस एमिशन बढ़ा रहे हो और फिर उससे बने हुए इथेनॉल से पॉल्यूशन कम कर रहे हो? तो इसके ऊपर एक साइंटिफिक कह लो थीसिस या एनालिसिस होनी जरूरी है कि ज्यादा लैंड एलोकेशन अगर हम इथेनॉल के लिए करते हैं तो क्या उसके नेगेटिव एनवायरमेंटल इफेक्ट्स नहीं आएँगे? तो ये भी एक क्वेश्चन है। प्लस शुगर केन जैसी क्रॉप, शुगर केन एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, एक वाटर इंटेंसिव क्रॉप का इस्तेमाल करके इथेनॉल बनाना इंडिया जैसे देश में जो वाटर डेफिशिएंट है, ये भी अपने आप में क्वेश्चनेबल चीज है। इथेनॉल क्या है? तो इथेनॉल है इथाइल अल्कोहल, बायोमास से ये बनता है, अल्कोहलिक बेवरेजेस में भी इसको इस्तेमाल किया जाता है। इसका ऑक्टेन नंबर गैसोलीन से ज्यादा होता है, इसलिए पेट्रोल के ऑक्टेन नंबर को सुधार देता है। ओके, और जो कैलोरिफिक वैल्यू है पेट्रोल की वो इफेक्ट नहीं होती है, ठीक है ना भाई। अब इथेनॉल में ऑक्सीजन होता है, तो इथेनॉल बेटर कंबशन करता है, लोअर एमिशंस करता है, ठीक है ना। ओवरऑल देख लीजिए इको फ्रेंडली बताया जा रहा है, बट कितना इको फ्रेंडली उसके लिए अभी थोड़ी थीसिस बाकी है। अच्छा, इथेनॉल ब्लेंडिंग होती कहाँ है? तो Indian Oil Corporation Limited Tiruchi, Coimbatore, Salem, Madurai में करता है ethanol blending. Hindustan Petroleum Corporation Limited Chennai में करता है, Bharat Petroleum Corporation Limited Chennai और करूर में करता है। ओके, प्रॉपर एक पंपिंग और मीटरिंग मैकेनिज्म के थ्रू यहाँ पे प्रॉपर ब्लेंडिंग अभी के लिए की जा रही है। इथेनॉल ब्लेंडिंग के रिस्पेक्ट में बहुत सी वीडियोस बन चुकी हैं चैनल पे, जैसे अगर आप इथेनॉल ब्लेंडिंग मेरा नाम Harshit Dwivedi साथ यूट्यूब पे सर्च मारेंगे तो ये दो तीन वीडियोस आपको मिल जाएँगी जो कि आपके काम की हैं, आप देख सकते हैं, इससे नॉलेज थोड़ी गेन कर सकते हैं। जीएस पेपर टू और थ्री गवर्नमेंट पॉलिसीज और कंजर्वेशन में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है किसको, State Election Commission of Madhya Pradesh को कि भाई ओबीसी कोटा आप इंप्लीमेंट करो मध्य प्रदेश के लोकल बॉडी इलेक्शन में। देखिए आपको समझना पड़ेगा, ट्रिपल टेस्ट की बात की गई है। हमारे देश में बहुत से आप कह लो स्टेटों में जो लोकल बॉडी इलेक्शन होते हैं वहाँ पे सीटें वगैरह रिजर्व की गई हैं कास्ट के बेसिस पे, ठीक है ना, वो एक अलग चीज है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि कास्ट के बेसिस पे रिजर्वेशन देने से पहले ट्रिपल टेस्ट का क्राइटेरिया पूरा होना चाहिए। ट्रिपल टेस्ट क्या होता है कि भाई जब भी लोकल बॉडी इलेक्शन में आप ओबीसी को रिजर्वेशन दे रहे हो तो वो रिजर्वेशन सही आधार पर दिया गया है या नहीं दिया गया है, इस बात को एसेस करने के लिए एक डेडिकेटेड कमीशन बनाइए। वो कमीशन एम्पिरिकल इंक्वायरी करेगा, स्टैटिस्टिक्स को प्रॉपर तरीके से स्टडी करेगा और ये देखेगा कि कितनी बैकवर्ड क्लासेस है उन स्टेट्स को और उन स्टेट्स की बैकवर्ड क्लासेस को किस प्रपोर्शन में रिजर्वेशन मिल रहा है लोकल बॉडी इलेक्शंस में।
और इस रिस्पेक्ट में ये कमीशन यहाँ पे रिकमेंडेशन देगा। और ट्रिपल टेस्ट में एक और चीज की भरपाई करनी है कि रिजर्वेशन टोटल 50% से एक्सीड नहीं करना चाहिए, मतलब S C S T OBC का रिजर्वेशन 50% से एक्सीड नहीं करना चाहिए। तो ये होता है ट्रिपल टेस्ट, और ये ट्रिपल टेस्ट सारे स्टेट्स में फॉलो करना है। अब बहुत से स्टेट्स हैं इंडिया के अंदर जहाँ पे लोकल बॉडी इलेक्शंस पेंडिंग है लंबे समय से, उनमें से एक स्टेट यहाँ पे मध्य प्रदेश भी था। तो पहले तो मध्य प्रदेश में लगभग बीस हजार से ज्यादा अर्बन और पंचायत लोकल बॉडीज के इलेक्शन होने वाले थे, ठीक है। और जो सुप्रीम कोर्ट थी, सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भाई ठीक है, ट्रिपल टेस्ट एक्सरसाइज का वेट मत करो, आप इलेक्शन कंडक्ट कराओ। लेकिन फाइनली यहाँ पे यह बोला गया कि नहीं भाई, ट्रिपल टेस्ट एक्सरसाइज के रिजल्ट मध्य प्रदेश के अंदर आ चुके हैं। मध्य प्रदेश के अंदर जो बैकवर्ड क्लासेस कमीशन बनाया गया था, इसने अपनी रिवाइज्ड रिपोर्ट दे दी है। इसने ये बताया है कि कितना रिजर्वेशन कोटा होना चाहिए, कौन से रीजन में कितना होना चाहिए, कौन से बेसिस पे कोटा होना चाहिए। ट्रिपल टेस्ट की सारी गाइडलाइंस यहाँ पे फॉलो की गई हैं। और अब मध्य प्रदेश के अंदर जो लोकल बॉडी इलेक्शंस होंगे वो ट्रिपल टेस्ट क्राइटेरिया को फॉलो करते हुए तेईस हजार कॉन्स्टिट्यूएंसीज में Madhya Pradesh backward classes commission के रिकमेंडेशंस के हिसाब से होंगे। और यहाँ पे देखिए सुप्रीम कोर्ट के सामने दो चीज, दो रिपोर्ट्स पेश की गई हैं। ओके, एक रिपोर्ट तो डीलिमिटेशन को लेके है, क्योंकि मध्य प्रदेश के अंदर यह बोला जा रहा था कि भाई हम नए वार्ड्स बना रहे हैं, ठीक है, नए वार्ड्स नई कॉन्स्टिट्यूएंसी हो जाती है, एक वार्ड में वार्ड काउंसिलर चुना जाता है, तो नए वार्ड्स बना रहे हो मतलब क्या मध्य प्रदेश के अंदर जो भी लोकल बॉडी सीट्स हैं उनका आप डीलिमिटेशन कर रहे हो। तो डीलिमिटेशन के रिस्पेक्ट में रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पास जमा हो गई। दूसरा, कितना रिजर्वेशन किस इलाके में देना है, कौन से बेसिस पे देना है, उसके रिस्पेक्ट में क्या स्टैटिस्टिक्स अवेलेबल है, ये दूसरी रिपोर्ट जमा हो गई। इन रिपोर्टों के आधार पर सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया कि ठीक है भाई, अब रिपोर्ट जमा हो गई है, ट्रिपल टेस्ट को वेरीफाई किया है बैकवर्ड क्लासेस कमीशन में, तो इनको मानते हुए मध्य प्रदेश के लोकल बॉडी इलेक्शंस को बिना डिले के कंडक्ट करवाओ। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे ग्राउंड लेवल पे इन्वॉल्व होकर ये इंश्योर करने की कोशिश कर रहा है कि जिन जिन स्टेट्स में भी लोकल बॉडी इलेक्शन टाइम पे नहीं हो रहे हैं वो टाइम पे कंडक्ट। जीएस पेपर टू और वन में जुडिशरी इलेक्शंस और पॉपुलेशन एंड एसोसिएटेड इश्यूज में न्यूज आपको काम आएगी। फिर कसिनो के ऊपर, रेस कोर्स के ऊपर, ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर 28% जीएसटी लगाया जाएगा। एक पैनल ऑफ मिनिस्टर्स बनाया गया था जिसका काम था कि कसिनो, रेस कोर्सेज और ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर कितना जीएसटी लगना चाहिए, इसको रिव्यू किया जाए। इस ग्रुप ऑफ मिनिस्टर को लीड कर रहे थे मेघालय के चीफ मिनिस्टर कॉनराड संगमा साहब। और अब इस ग्रुप ऑफ मिनिस्टर ने यह राय दी है कि भाई ये जो ऑनलाइन गेमिंग है, कैसीनो है, रेस कोर्स है, इनके ऊपर जीएसटी लगना चाहिए 28% का। अभी के लिए लग रहा था 18% का, लेकिन अब लगना चाहिए 28% का। ये राय दी है ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स ने। इस राय के ऊपर मीटिंग होगी जब जीएसटी काउंसिल मिलेगी, और मोस्ट प्रॉब्ली इस मीटिंग में 28% जीएसटी लगा दिया जाएगा। किसके ऊपर? कसिनो के ऊपर और ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर। यहाँ पे 8 मेंबर का ग्रुप ऑफ मिनिस्टर बनाया गया था, जिसमें कॉनराड संगमा तो थे ही, महाराष्ट्र के deputy chief minister Ajit Pawar साहब थे, गुजरात के फाइनेंस मिनिस्टर कनुभाई पटेल जी थे, गोवा के पंचायती राज मिनिस्टर मौविन गोधिनो थे, तमिलनाडु के finance minister P Thiagarajan, Uttar Pradesh के फाइनेंस मिनिस्टर सुरेश खन्ना और तेलंगाना के finance minister T Harish Rao थे। तो 28 परसेंट जीएसटी मोस्ट प्रॉब्ली अब लगेगा ऑनलाइन गेमिंग कसिनोज के ऊपर। अब देखिए गेमिंग की बात की जाए तो अपने आप में एक कंट्रोवर्शियल टॉपिक है, इसको एक स्टेट इशू माना जाता है, क्योंकि अलग अलग राज्य की सरकारें बोलती हैं कि हम अपने लोकल नियम कानूनों के हिसाब से यहाँ पे गेम के ऊपर क्राइटेरिया लगाएँगे। गेम भी आजकल ऑनलाइन में दो तरीके के, स्किल बेस्ड, चांस बेस्ड। जैसे दोस्तों आप रमी खेलते हो, पत्ते खेलते हो, ठीक है ना, मुझे देखो ताश के पत्तों के गेम पता नहीं है, लेकिन ताश के पत्तों के गेम में अक्सर कर एक जुए वाला एलिमेंट होता है, पैसा सट्टाबाजी लगा के खेला जाता है। आप ऑनलाइन भी वो चीज हो रही है। आज की डेट में ऑनलाइन गेमिंग में बड़े ही इनोवेटिव वो आ गए, जैसे फॉर एग्जांपल ड्रीम इलेवन आपने सुना होगा गेम। अब उसमें क्या है कि एक टीम बनाओ, टीम में अपने प्लेयर सेलेक्ट करो और जो अच्छा खेल गया उस हिसाब से फिर आपको पैसे जीत सकते हो। अब कुछ लोगों के हिसाब से ये है गेम ऑफ स्किल, मतलब कि आप प्लेयर्स ऐसे सेलेक्ट कर रहे हो जो आपको पता है कि अच्छा खेलेंगे, लेकिन दूसरे लोगों के हिसाब से क्या है कि भाई कौन सा प्लेयर किस दिन चलेगा ये हमें कैसे पता चलेगा, तो वो जिस दिन चला उस हिसाब से दूसरे ने पैसा जीता तो ये तो गेम ऑफ चांस हो गया। तो game of skill versus game of chance की एक बड़ी डिबेट इस समय पे छिड़ी हुई है। अब उस डिबेट पे ना जाते हुए यहाँ पे मेनली हुआ क्या है कि जितना पैसा भी आप इन गेमिंग प्लेटफॉर्म्स पे गेम खेलने के लिए दोगे उसके ऊपर 28 परसेंट जीएसटी लगेगा और जितना पैसा जीतोगे उसके ऊपर भी 28 परसेंट जीएसटी कटेगा। ये जो गेमिंग प्लेटफॉर्म है ये rule 31 A of the CGST rule 2017 के अंदर आते हैं। एंटायर ट्रांजैक्शन वैल्यू के ऊपर यहाँ पे आपका जीएसटी लगाया जाएगा, चाहे गेमिंग प्लेटफॉर्म में आप गेम खेलने के लिए शुरुआत में पैसा दे रहे हो या फिर फ्री वर्जन खेल के पेड वर्जन के पैसे पे कर रहे हो तो उसके ऊपर भी 28 परसेंट जीएसटी आपसे लिया जाएगा। तो ऑनलाइन गेमिंग की फीस अब आपके लिए थोड़ी बढ़ सकती है। GS paper two three government policies और टैक्सेशन में न्यूज काम आएगी। फिर नेक्स्ट है national emergency life support courses. Health ministry ने लॉन्च किया है national emergency life support courses doctors के लिए, नर्सेस के लिए, पैरामेडिक्स के लिए। Union minister of state health की डॉक्टर भारती प्रवीण पवार, इन्होंने क्या बोला है कि भैया हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को हम लोग इमरजेंसी ट्रीटमेंट की प्रॉपर ट्रेनिंग देंगे under national emergency life support. इसके अंदर हर स्टेट यूनियन टेरिटरी में इंफ्रास्ट्रक्चर दिया जाएगा ट्रेनिंग का, एक कैडर ऑफ ट्रेनर्स बनाए जाएँगे जो कि डॉक्टर्स को, नर्सेस को, पैरामेडिक्स को ट्रेन करेंगे। किस चीज में? तो अक्सर कर देखा होगा कि हॉस्पिटल में एक इमरजेंसी वार्ड होता है और हॉस्पिटल का इमरजेंसी वार्ड बड़ा खतरनाक होता है दोस्तों, मतलब रूह कांप जाती है। एम्स के आप इमरजेंसी वार्ड है, किसी भी शहर के मेन हॉस्पिटल की इमरजेंसी वार्ड में जाइए, हो सकता है कुछ लोगों की मौत आपकी आँखों के सामने हो जाए, within a matter of seconds बहुत से लोगों की मौत हो जाती है। क्योंकि देखिए बड़े हॉस्पिटल की इमरजेंसी केसेस में सारे ही ट्रिकी केसेस पहुँचते हैं, ओके, जो बिल्कुल ही गॉन, जो सबसे डेंजरस केसेस होते हैं, छोटे मोटे हॉस्पिटल में दिखाया उसने मेन एम्स को रेफर कर दिया। तो जो मेन हॉस्पिटल का इमरजेंसी वार्ड होता है बड़ा डेंजरस होता है। हालाँकि यहाँ पे सिर्फ मेन हॉस्पिटल की इमरजेंसी वार्ड के डॉक्टर को ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी, सबको ट्रेनिंग दी जाएगी।
तो भाई स्किल बेस्ड ट्रेनिंग प्रोवाइड की जाएगी हेल्थ फंक्शनरीज को कि इमरजेंसी केसेस में वो कैसे यहाँ पे मदद प्रोवाइड करें, इमरजेंसी लाइफ सपोर्ट कैसे प्रोवाइड की जाए, इमरजेंसी में लोगों की मौत के रेट को कैसे कम किया जाए, ठीक है ना। तो डिजास्टर प्रिपेयर्डनेस और रिस्पॉन्स कैपेबिलिटी को बढ़ाने के लिए भी ये जो पर्टिकुलर स्टेप है काफी काम आ सकता है। तो medical emergency, surgical emergency, cardiac emergency, respiratory emergency, फिर आप देखो snake bites, poisoning, paediatric emergency, obstetric emergency, trauma related emergency, इनके लिए स्पेसिफिक ट्रेनिंग यहाँ पे हेल्थ प्रोफेशनल्स को दी जाएगी ताकि वो शुरुआत में पेशेंट्स की जान बचा सके, उसके बाद तो एक्सपर्ट डॉक्टर्स अपना काम अच्छे से करते हैं। जी इस पेपर टू गवर्नमेंट पॉलिसी और हेल्थ में न्यूज काम आएगी। फिर भाई state of the inequality in India report release कर दी गई है। किसके द्वारा रिलीज की गई? Doctor Bibek Debroy, chairman economic advisory council to the prime minister के द्वारा इसको रिलीज किया गया। इसमें क्या बताया? अब देखिए प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है, economic advisory council to the prime minister, इसने रिलीज की तो थोड़े अच्छे पॉइंट्स बताए जा रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एनएफएचएस 4 जो कि 2015-16 में हुआ था, उस समय पे जितनी स्टंटिंग और वेस्टिंग थी उससे स्टंटिंग वेस्टिंग कम हुई, एक तो ये बताया जा रहा है। दूसरा 2019-20 में रूरल हेल्थ स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से नंबर ऑफ हेल्थ इंस्टीट्यूशंस बढ़े हैं। एज ऑफ मार्च 2020 1,55,404 सब सेंटर्स हैं हेल्थ के, 24,918 प्राइमरी हेल्थ सेंटर्स हैं, 5,183 कम्युनिटी हेल्थ सेंटर्स हैं रूरल इंडिया में। फिर जेंडर पैरिटी इंडेक्स इंप्रूव हुआ है। 2019-20 में ऐसा बताया जा रहा है कि जेंडर पैरिटी इंडेक्स था 1। अब जेंडर पैरिटी इंडेक्स क्या होता है? फीमेल पॉपुलेशन है, मेल पॉपुलेशन है, उस फीमेल पॉपुलेशन से कितनी बच्चियां स्कूल में पढ़ने के लिए पहुंची, मेल पॉपुलेशन से कितने लड़के आपके स्कूल में पढ़ने के लिए पहुंचे। तो number of girls studying in school divide by number of boys studying in school एक पर्टिकुलर इलाके में अगर वो 1 या 1 से ज्यादा है तो मतलब जेंडर पैरिटी सही है, मतलब जितने लड़के स्कूल में पढ़ रहे हैं उतनी ही लड़कियां भी स्कूल में पढ़ रही हैं। तो एक अगर जेंडर पैरिटी इंडेक्स है तो उसको अच्छा नंबर बताया जा रहा है। तो अभी के लिए state of inequality in India report ने यही बोला है कि इंडिया के अंदर 2019-20 में जेंडर पैरिटी इंडेक्स 1 था, जो कि भाई एक अच्छी खबर है। फिर भाई 2019-20 में इंडिया का अनएम्प्लॉयमेंट रेट था 4.8%, वर्कर पॉपुलेशन रेशियो था 46.8%, मतलब 100 लोग हैं इंडिया के अंदर आबादी तो 46.8 वर्कर लेवल पे है, मतलब वो काम करने में इंटरेस्टेड है। 2019-20 की बात की जाए तो अलग-अलग एम्प्लॉयमेंट कैटेगरी, मतलब अगर जितने भी लोग एम्प्लॉयड हैं, 100 लोग एम्प्लॉयड हैं, तो उसमें से 45.78 लोग सेल्फ एम्प्लॉयमेंट है, अपना खुद का धंधा कर रहे हैं। 33 पॉइंट, अब ये खुद के धंधे वाले में बिजनेस वाले भी आ जाते हैं, एग्रीकल्चर वाले भी आ जाते हैं, ठीक है ना। रेगुलर सैलरीड वर्कर्स में लगभग 33.5, कैजुअल वर्कर्स में 20.71। इस पर्टिकुलर रिपोर्ट ने इनइक्वालिटीज को पकड़ा है हेल्थ से, एजुकेशन से, हाउस होल्ड से और लेबर मार्केट से, ठीक है ना भाई। मल्टी डायमेंशनल पोवर्टी को यहाँ दिखाया गया। हालांकि मैं आपको बता दूं हिंदू एडिटोरियल में इस particular state of the inequality report को क्रिटिसाइज करने वाले आर्टिकल छपेंगे।
ठीक है ना। सरकार को क्रिटिसाइज किया जाएगा कि सरकार यहाँ पे रोजी पिक्चर दिखा रही है, इतना अच्छा ग्राउंड लेवल पे हुआ नहीं है। तो इस रिपोर्ट में पाँच इलाकों को देखा गया है, कौन कौन से? Income distribution, labour market dynamics, health, education और household characteristics. GS paper two major reports में न्यूज आपको काम आएगी। फिर अगली न्यूज है NHRC flags pollution effect on human rights. देखिए नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन ने एक एडवाइजरी इशू की है केंद्र की सरकार को और राज्य की सरकार को कि भाई इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन और डिग्रेडेशन की वजह से जो ह्यूमन राइट्स पे इंपैक्ट आ रहा है इसको टैकल करिए। तो बेसिकली NHRC केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार दोनों से बोल रहा है कि भाई पॉल्यूशन को रोको, एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को रोको, क्योंकि इसकी वजह से लोगों की क्वालिटी ऑफ लाइफ, लोगों के राइट्स वायलेट हो रहे हैं। NHRC ने क्या बोला कि इंडिया के पास बेस्ट स्टैट्यूटरी पॉलिसी फ्रेमवर्क है, तो उसके बाद भी हम अपनी पॉल्यूशन और इकोलॉजिकल डिग्रेडेशन को अरेस्ट नहीं कर पा रहे और उसके चलते जो ह्यूमन राइट्स हैं देश के लोगों के वो यहाँ पे अफेक्ट हो रहे हैं। NHRC के जो सेक्रेटरी जनरल है देवेंद्र कुमार सिन्हा साहब, उन्होंने यूनियन मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स के सेक्रेटरी को, राज्य के चीफ सेक्रेटरीज को लेटर लिखे, हाई कोर्ट्स के रजिस्ट्रार को लेटर लिखे और बोला है कि हम जो गाइडलाइंस दे रहे हैं उनके ऊपर कुछ एक्शन लीजिए। यहाँ पे जो हाई कोर्ट्स हैं, हाई कोर्ट्स को बोला गया कि आप स्पेशल एनवायरमेंट कोर्ट बना सकते हो जिससे एनवायरमेंट पॉल्यूशन से रिलेटेड केसेस को स्पीडी तरीके से डिस्पोज किया जा सके। अब सोचिए बड़ी बात है, already national green tribunal exist करता है, उसके बावजूद NHRC हाई कोर्ट को बोल रहा है कि एनवायरमेंट के अलग से कोर्ट बना रहा है और कितने कोर्ट बनेंगे भाई, मतलब कहीं ना कहीं NHRC इस चीज को पॉइंट आउट कर रहा है कि एनवायरमेंटल पॉल्यूशन के फील्ड में हम अभी भी इनफ नहीं कर रहे हैं, हमें और करने की जरूरत है। फिर केंद्र की सरकार और राज्य की सरकार से बोला गया कि आप एफर्ट लगाइए, एक्सपीडिशियस तरीके से पॉल्यूटर्स को पनिश करिए, पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड्स को ज्यादा ताकत दीजिए। इस प्रकार की बातें इस पर्टिकुलर ड्राफ्ट में बोली गई है। NHRC ने यह चिट्ठी भेजी है केंद्र की सरकार को, राज्य की सरकारों को, हाई कोर्ट को कि ग्राउंड लेवल पे एनवायरमेंट क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड चीजों को अच्छे से इंप्लीमेंट करिए ताकि ह्यूमन राइट्स को हम प्रोटेक्ट कर सकें। नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की बात की जाए तो 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को बनाया गया था। Protection of human rights act उन्नीस सौ तिरानवे के थ्रू स्टैट्यूटरी बॉडी है, हेडक्वार्टर इसका दिल्ली में है, वॉच डॉग है ह्यूमन राइट्स का, ठीक है ना भाई। मल्टी मेंबर बॉडी है, इसमें एक चेयरमैन चार मेंबर्स होते हैं। जो चेयरमैन है वो या तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होना चाहिए रिटायर्ड, या फिर सुप्रीम कोर्ट का एक जज होना चाहिए। इन चेयरमैन और मेंबर्स को अपॉइंट किया जाता है सिक्स मेंबर की कमेटी के द्वारा। इस सिक्स मेंबर की कमेटी में प्राइम मिनिस्टर होते हैं, स्पीकर ऑफ लोकसभा होते हैं, डेप्यूटी चेयरमैन ऑफ राज्यसभा होते हैं, लीडर ऑफ अपोजिशन होते हैं बोथ हाउस ऑफ पार्लियामेंट के, और यूनियन होम मिनिस्टर होते हैं। तीन साल का टेन्योर होता है चेयरमैन और मेंबर्स का, सत्तर साल की एज लिमिट होती है। जीएस पेपर टू में न्यूज आपको काम आएगी। और आज की आखिरी न्यूज, जापान ने प्लान किया है कि फ्यूकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट के अंदर जो वेस्ट वाटर स्टोर्ड है इसको धीरे धीरे करके समुद्र में हम डिस्पोज ऑफ कर देंगे। और इस पर्टिकुलर न्यूज को जैसे ही जापान ने अनाउंस किया, पूरी दुनिया में जापान को क्रिटिसाइज किया जा रहा है। जापान के न्यूक्लियर रेगुलेटर ने बोला है कि जो व्रेक्ड फ्यूकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट है इसमें कई सालों से जो वेस्ट वाटर है वो जमा है, उन वेस्ट वाटर को इस प्रकार के टैंकों में जमा करके रखा गया।
ठीक है, अब यहाँ पे जमा करने की जगह नहीं बची है। तो Tokyo electric power company holding ने दिसंबर में एक प्लान निकाला कि जो वेस्ट वाटर है इसको ट्रीट करके धीरे धीरे हम लोग ओशन में डिस्पोज ऑफ कर देंगे। और ये डिस्पोज ऑफ ऐसा नहीं है कि सीधे पानी में छोड़ दिया समुंदर के, इसको डिस्पोज ऑफ करने का प्रॉपर तरीका है। समुंदर के अंदर से एक टनल बनाया जाएगा, ये टनल एक किलोमीटर लंबा होगा। तो ओवरऑल समुंदर मान लो यहाँ से शुरू हो रहा है तो उसके एक किलोमीटर अंदर जाके अंडर वाटर टनल से पानी डिस्पोज ऑफ होगा, ताकि शुरुआत के एक किलोमीटर में जो फिशिंग वगैरह की एक्टिविटी है वो चलती रहे यहाँ पे, वो ना रुके। अभी के लिए इस प्लान को 30 दिन के पब्लिक रिव्यू में रखा गया है और ऐसा बताया जा रहा है कि पब्लिक रिव्यू कुछ भी जाए ये सब प्लान ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट होगा। तो प्रॉब्लम ये है कि ये जो पर्टिकुलर पानी है, ऐसा बताया जा रहा है वेस्ट वाटर, इसमें ट्रिटियम है। ट्रिटियम एक बाई प्रोडक्ट होता है न्यूक्लियर पावर प्रोडक्शन का, एक बड़ा ही खतरनाक कार्सिनोजन होता है और किसी भी प्रकार के ट्रीटमेंट से आप ट्रिटियम नाम के इस एलिमेंट को न्यूट्रलाइज नहीं कर सकते। तो अगर ये ट्रिटियम पानी में रहेगा तो कहीं ना कहीं पानी की क्वालिटी बिगड़ेगी। हालाँकि जापान की सरकार का और टोक्यो इलेक्ट्रिक पावर होल्डिंग का यह बोलना है कि देखिए जो बाकी 60 आइसोटोप्स हैं इनको तो हम ट्रीटमेंट करके न्यूट्रलाइज कर देंगे, और रही बात ट्रिटियम की, तो ट्रिटियम को हम इस हद तक डाइल्यूट कर देंगे कि वो ओवरऑल लोकल इकोलॉजी को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और इस रिस्पेक्ट में जो जापान के न्यूक्लियर अथॉरिटी चेयरमैन है टोयोशी फुकुटा, इन्होंने इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी की मदद मांगी है। आईएईए के डायरेक्टर मारियानो ग्रॉसी साहब जापान पहुँचे, वहाँ पे बातचीत हुई और फिर ये प्लान यहाँ पे अनाउंस किया गया। लगभग 1000 टैंक से फ्यूकुशिमा प्लांट में, जहाँ पे एक दशमलव तीन सात million ton of waste water भरा हुआ है, उसको 2023 से धीरे धीरे करके समुद्र में डिस्पोज ऑफ करने की बात कर रहे हैं। हालाँकि इस बात को लेकर जापान को क्रिटिसाइज किया जाएगा, आगे क्या डिसीजन निकल के आता है वो मैं जब भी अपडेट होगा आपको बताऊँगा। जिस पेपर टू स्टैट्यूटरी बॉडीज में न्यूज आपको काम आएगी। तो thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर करके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, if possible friends join button दबा के हेल्प करें और सुपर thanks का ऑप्शन दबाएँ अगर आप दबा सकते हैं। तो have a great day, good.